हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों एक बार फिर आप सबके लिए हम लोग हाजिर हो चुके हैं एक नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है cost accounting is an unnecessary luxury for business establishment. So दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, हम लोगों ने हमारे Cost Accounting के पहले चैप्टर के ऊपर पिछले चार टॉपिक्स में कन्वर्जेशन की है, पूरा आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। सिर्फ चार टॉपिक्स कवर किए हैं पिछली चार वीडियोस में, और टॉपिक्स चारों के चारों इंपॉर्टेंट हैं। तो चारों वीडियोस का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैंने ना एक प्लेलिस्ट बना दी है फर्स्ट चैप्टर के नेम से, nature and scope of cost accounting. तो उसके अंदर मैंने चारों टॉपिक्स वो और एक ये वाला टॉपिक डाल के टोटल फाइव वीडियोस हो जाएंगी। तो पांचों वीडियोस उस प्लेलिस्ट के अंदर इंक्लूडेड हैं, तो आपको ईजिली मिल जाएंगी। अब हमारे ना एक exam में क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट आई थी कि Cost Accounting unnecessary luxury है, कि इसको हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो जैसे कि मैंने जब पहले चैप्टर की वीडियो पहली बनाई थी ना, पहली वीडियो, उसमें मैंने एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज कवर किए थे। तो डिसएडवांटेज में हमने देखा था कि ये एक्सपेंसिव होता है। मैं आपको दिखा देती हूँ इसकी डिसएडवांटेज यहीं पे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे एक पॉइंट किया था कि ये एक्सपेंसिव है, ठीक है। हमने लिमिटेशन में देखा था कि ये एक्सपेंसिव है Cost Accounting सिस्टम, इसको हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि हर किसी को इसको, अ, लेना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्या है कि Cost Accounting एक अननेसेसरी बिज-, जो अननेसेसरी लग्जरी है हमारे बिजनेस को एस्टैब्लिश करने के लिए, तो यस, ठीक है। पर Cost Accounting एक नेसेसरी टूल है, लग्जरी कह सकते हैं हम लोग, पर ये इम्पॉर्टेंट बहुत है। तो इसके अंदर हम लोग इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे स्टेटमेंट को। Cost accounting is a necessary important tool है बिजनेस के लिए। जो भी बिजनेस चाहते हैं कि उनको फ्यूचर में सक्सेस लेना है, क्योंकि आजकल मार्केट बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो चुकी है, तो ये नेसेसरी टूल है Cost Accounting, ठीक है। ये हमें क्या प्रोवाइड करेगा, it provide business with valuable information that can use to make inform decision. ये हमें वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने में हेल्प करेगा, जिसकी हेल्प से हम लोग इन्फॉर्म यानी कि वैल्यूएबल डिसीजंस ले पाएंगे, अपनी कॉस्ट को कंट्रोल कर पाएंगे, अपने बजट को प्रिपेयर कर पाएंगे और अपने काम करने के प्रोसेस को इम्प्रूव कर पाएंगे। By investing in cost accounting, अगर हम Cost Accounting में इन्वेस्ट करते हैं, नो डाउट ये एक्सपेंसिव है, but business can increase their profitability. अगर हम लोग इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो हमारे बिजनेस की प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होगी, सस्टेनेबिलिटी इंक्रीज होगी और कॉम्पिटिटिवनेस भी बढ़ेगी। तो ये ऑल ओवर बिजनेस के लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो ये एक इसको ऐसे कह सकते हैं, वैसे तो ये अननेसेसरी क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि ये एक्सपेंसिव है, इसी वजह से लोग बोलते हैं अननेसेसरी लग्जरी, ठीक है। बट जिस बिजनेस को सक्सेस चाहिए ना, तो वो नेसेसरी टूल है उसके लिए, क्योंकि ये मार्केट की पूरी इंफॉर्मेशन हमें गैदर करके देने वाला। तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। आफ्टर that इसके अंदर हम लोग हमारा, अ, जो हमने इसका मीनिंग, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, मेरे कहने का मतलब क्या है, अभी हमने पिछली चार वीडियोस में इस चैप्टर के बारे में जो कुछ भी किया ना, ठीक है, उस सारे टॉपिक्स को आप इस स्टेटमेंट के अंदर इंक्लूड कर सकते हो। बस क्वेश्चन को जब आपको आंसर को स्टार्ट करना है, जैसे exam में आपको एग्जैक्ट यही स्टेटमेंट उन्होंने पूछ ली, तो अब आपको आंसर तो लिखना है। आंसर स्टार्ट करने से पहले आप लोग कुछ चंद लाइनें जो मैंने अभी अभी आपको ये बताई हैं, इनको ऐड करोगे। इनको ऐड करने के बाद हमने हमारी लास्ट वीडियोस में क्या-क्या Topics कवर किए हैं। हमने हमारी लास्ट वीडियोस में टॉपिक कवर किए हैं ऑब्जेक्शन वाला, यानी कि लिमिटेशंस। आप लोग इसको लिख सकते हो। इसका पहले तो आप मीनिंग बता दोगे Cost Accounting का क्या है, ठीक है। उसके बाद आप इसकी एडवांटेज और डिसएडवांटेज बता सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो मैंने इसके, ए, इसके अंदर आपको कुछ लाइंस बताई वो बता सकते हो। यानी कि आपको स्टार्टिंग कहाँ से करनी है इस क्वेश्चन की, ये चार लाइनों से। उसके बाद आप Cost Accounting का मीनिंग, एडवांटेज, डिसएडवांटेज लिख दोगे। उसके बाद आप इसके एसेंशियल प्रिंसिपल्स बता दोगे, फिर स्टेप्स बता दोगे। तो I think ten to twelve page का ये क्वेश्चन बन जाएगा, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें फाइव टू सिक्स चाहिए। तो आप लोग उसमें से फाइव टू सिक्स का मटेरियल ईजिली निकाल सकते हो। मैंने ये क्वेश्चन, आप बोलोगे कि वीडियो इसी टॉपिक पे है तो एक्सप्लेन क्यों नहीं कर रही दीदी, ये सारे Topics हमने पिछली चार वीडियोस में कवर किए हैं, ये ऊपर वाले, ये वाला आपको इसलिए मैंने अलग से वीडियो में बता रही हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे, क्योंकि वो Topics के नेम अलग थे। तो आप लोग इसी नेम से टॉपिक को सर्च करोगे तो आपको ईजिली मिलना चाहिए। इस टॉपिक में पहले आप ये चार लाइनें लिखोगे, आफ्टर that Cost Accounting का मीनिंग जो हमने फर्स्ट वीडियो में कवर किया, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, उसके बाद एसेंशियल प्रिंसिपल्स, उसके बाद अगर टाइम मतलब पेजेस बचे, क्योंकि फाइव टू सिक्स से ज़्यादा नहीं लिखोगे आप, पेजेस बचे तो स्टेप्स की हेडिंग्स ही कर देना अगर करना चाहो तो। सो, दोस्तों I hope आपको समझ आ चुका है कि इस स्टेटमेंट के अंदर आपको क्या लिखना है। फर्स्ट चैप्टर में से हमने कौन-कौन से Topics कवर किए हैं वो आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं, और इसकी प्लेलिस्ट अभी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। Nature and scope, uh, of an, uh, costaccounting name है प्लेलिस्ट का, उसके अंदर ये सारे Topics हैं। और अगर आपको वीडियो के एंड में भी ये देखने को मिल जाएगी, तो आपको इन सभी Topics को इंक्लूड करके इस वाले स्टेटमेंट के अंदर लेके जाना है, सिंपल, ठीक है। चार वीडियोज़ है, चार में ये सारे Topics कवर है, उसका कंबाइन करके आप लोग इस स्टेटमेंट के अंदर एक्सप्लेन करोगे, अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे। सो I hope दोस्तों आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर है। फर्स्ट चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट Topics थे हमने सभी कवर किए हैं। अगर आपके पास कोई टॉपिक है जो हमसे छूट गया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, हम लोग उसको भी कवर कर देंगे। सो दोस्तों मिलेंगे हम लोग आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।